सेहत कार्यक्रम में श्रोताओं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारे मेहमान हैं वरिष्ठ फिजिशियन डॉक्टर गोपाल जी शर्मा और आज आपसे बातचीत का विषय रहेगा सर्दी में हृदय की देखभाल कैसे करें। डॉक्टर गोपाल जी शर्मा, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद, नमस्कार, सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार।
डॉक्टर गोपाल जी शर्मा, हम बात करेंगे हृदय की, लेकिन पहले जो एक आहट सुनाई दे रही है कोरोना की। कई देशों में कोरोना वायरस का विस्फोट हुआ है, एक नया वेरिएंट आया है और उसको लेकर काफ़ी चिंता है। आप क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल, आपने सही बात करी है। अभी पिछले दो चार दिनों में इसके बारे में सरकार भी बहुत चेतावनियाँ दे रही है। प्रधानमंत्री जी की भी मीटिंग हुई है और सेंट्रल हेल्थ मिनिस्टर जो हैं मंडाविया जी, उन्होंने भी इसके ऊपर अपनी बात कही है। तो ये कुछ दिनों से चीन में ये जो वायरस है, इसका एक new variant B F seven करके जो है, ये फिर से अपने एक रूप में आ गया और जहाँ तक खबरें हैं कि काफ़ी लोग मर भी रहे हैं, जाने भी जा रही हैं। और अब एक जगह जब विश्व में कहीं शुरुआत होती है तो कहीं ना कहीं वो फैलने का भी डर रहता है, क्योंकि हमारी दुनिया आज एक जगह सुकड़ी नहीं है। हम लोग इधर से उधर जाते हैं, ट्रैवल करते हैं, तो ये चीज़ फैलनी तो है। और बहुत सारे देशों में वार्निंग्स दी दी गई हैं, यूएसए में, ब्राज़ील और यूरोपियन कंट्रीज़ में, और भारत में भी इसके बारे में बहुत चिंता है, क्योंकि नया वेरिएंट है, नए तरह से आएगा। और इसके बारे में कहा गया कि जो पहले वाले लक्षण थे उनसे अलग आएगा, वही खांसी, बलगम, वो सब चीज़ें ना हो करके दूसरे तरह से आएगा। और इसमें क्योंकि अब हम लोगों के यहाँ वैक्सीन्स लग चुके हैं तो हम कुछ निश्चिंत हो सकते हैं कि सीरियस फॉर्म ऑफ डिजीज़ ना आए शायद, लेकिन फिर भी चिंता की बात है, जिसका भी इम्यूनिटी कम होगा, जिनको शुगर के पेशेंट्स हैं, बीपी के हैं, डायबिटीज़ के हैं, हार्ट पेशेंट्स हैं, उन लोगों में ज़्यादा चिंता रहेगी, बूढ़े बुजुर्ग हमारे, तो इसके लिए हमें ज़रूर चिंता रखनी है और पहले जैसा ही प्रोटोकॉल हमें फॉलो करना चाहिए।
तो एक बार पुनः बता दें कि किन बातों का खास ध्यान रखना है।
देखिए, ये तो कई सालों से अब लोगों को याद भी हो गया है। सबसे पहले तो डिस्टेंसिंग, सेफ डिस्टेंसिंग है ना, 1.5 मीटर्स मिनिमम हमें डिस्टेंस मेंटेन करना है। फिर मास्क को हमें फिर से शुरू कर देना चाहिए, जो बीच में हम लोग छोड़ने लगे थे। मास्क का इस्तेमाल करना है, चाहे एन नाइन्टी फाइव हो, चाहे सादा डबल लेयर मास्क इसके बारे में कहा जाता है, वो भी उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा नहीं होती, उसका हमें ध्यान रखना है। फिर हैंड वॉशिंग हाइजीन जो है, ये हम लोगों को बहुत ध्यान रखना है, चाहे सैनिटाइज़र से चाहे साबुन से, और टाइम टू टाइम इसको करते रहना चाहिए। ये नहीं कि जब कभी किसी को टच किया या मरीज़ है या कोई आसपास, हमें ये बार बार इसको इस्तेमाल करना चाहिए। अपने कपड़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर हम ऐसे एरियाज़ में हैं, क्राउडेड एरियाज़ में, तो उनको घर जाकर उनको रखें, अलग रखें। किसी को कोई भी लक्षण हो जाए संबंधित तो हमें तुरंत चिकित्सक से कांटेक्ट करना चाहिए और बाकी अपने परिवार के लोगों से हमें थोड़ा सा दूर हो जाना चाहिए।
तो आपने कहा कि क्वारंटीन वाली स्थिति कर देनी चाहिए यदि कुछ लक्षण ऐसे दिखाई देते हैं जब तक जांच नहीं होती।
हाँ बिल्कुल, क्वारंटीन तो अभी नहीं कहेंगे। क्वारंटीन का भी अब जो समय है कम हो गया है। पहले दो हफ्ते के लिए करा करते थे, अब हफ्ते भर पाँच दिन तक का भी क्वारंटीन टाइम आ गया है। तो हाँ, एक तरह से अनऑफिशियल क्वारंटीन आप ठीक कह सकते हैं कि अपने घर में ही एक अलग जगह पे हो जाएं। पहले वाली उतनी सख्ती शायद ना हो, जैसे कि पहले तो मरीज़ को ही ले जाया जाता था, उसे भर्ती कर दिया जाता था, वो स्थिति तो नहीं होगी। काम काज सब चलते रहेंगे जहाँ तक लगता है, लेकिन हाँ, अपने को सेल्फ क्वारंटीन वाली बात आपकी ठीक है।
वैसे सर्दियों का मौसम काफ़ी मुफीद रहता है डॉक्टर गोपाल जी शर्मा, लेकिन कुछ संक्रमण सर्दियों में होते हैं, तो सर्दियों का लाभ हम कैसे उठा सकते हैं?
जी।
चूँकि खान पान की दृष्टि से ये बेहतर समय है, भूख अच्छी लगती है, फल सब्जियां बहुतायत में इस समय पाई जाती हैं, लेकिन कैसे इसका आनंद हम ले सकते हैं?
जी बिल्कुल ठीक है। ये सर्दी का समय हम लोग भी अपनी मेडिकल फ्रेटर्निटी में इसे हेल्दी सीज़न बोलते हैं और इस वक्त आमतौर से अस्पतालों में जो एडमिशन्स हैं कम हो जाते हैं, कोई ख़ास बीमारियां नहीं आती इस समय, तो ये हेल्दी सीज़न है, इसका हमें इस्तेमाल, इसका यूज़ करना चाहिए।
जी।
इस समय का हम लोगों को सैर करना चाहिए ध्यान रखते हुए। सैर में क्या पसीना नहीं आता, गर्म नहीं लगता, तो ये बड़ा अच्छा टाइम होता है अपने इस चीज़ के लिए। दूसरा, खाने पीने की चीज़ें, जैसे आपने कहीं बड़ी अच्छी हरी सब्जियाँ मिलती हैं इस समय, उनका इस्तेमाल करा जाए, मक्का की रोटी है वो सब खाई जाए और हेल्दी फूड जितना भी अवेलेबल होता है उसे खाना चाहिए। बट हमेशा कुछ प्रिकॉशंस और उनका तो हमें इस मौसम में भी ध्यान देना चाहिए। धूप भी अच्छी निकलती है, विटामिन डी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, बैठना चाहिए उसमें।
डॉक्टर गोपाल जी शर्मा, लेकिन इन सब के बावजूद सर्दियों में हृदय संबंधी रोगों की जो घटनाएं हैं वो ज़्यादा होती हैं, कोई ख़ास कारण है इसके पीछे?
जी बिल्कुल, आपने अच्छा प्रश्न करा। ये जैसा मैं कह रहा था, हेल्दी सीज़न है, ये बीमारियों के लिए हेल्दी सीज़न है, मतलब कोई भी इन्फेक्शन इस समय सारे कम हो जाते हैं। लेकिन इस मौसम में दो ही तरह की बीमारियां ज़्यादा आती हैं, एक तो हार्ट अटैक्स, हृदयघात या स्ट्रोक्स, ब्रेन स्ट्रोक्स, या तीसरी चीज़ चेस्ट वाली बीमारियां जो सीओपीडी या अस्थमेटिक पेशेंट्स होते हैं, ये खराब समय है उनके लिए, क्योंकि ठंड होते ही साथ ये बीमारियाँ बढ़ती हैं। जहाँ तक आपने पूछा कि हार्ट डिजीजेज यानी हार्ट अटैक या हृदयघात क्यों बढ़ता है सर्दियों में, क्योंकि सर्दियों में हमारी जो धमनियाँ हैं या आर्टरीज जो होती हैं जिनमें खून जाता है, वो सर्दी के कारण संकुचित हो जाती हैं, सिकुड़ जाती हैं, तो ब्लड फ्लो उनमें कम हो जाता है। इस कारण से ब्लड फ्लो कम होता है और पहले से ही किसी मरीज़ को अगर प्रॉब्लम चल रही हो तो सर्दियों में ये बढ़ जाएगी। ब्लड फ्लो कम होगा तो हार्ट को भी खून कम जाएगा और फिर हार्ट अटैक या अंजाइना होने का डर बढ़ जाता है।
तो ऐसे में जो हृदय रोगी हैं या जैसे आपने कहा कि डायबिटिक हैं, कोमॉर्बिडिटी के साथ हैं और हाइपरटेंशन, इनको किन बातों का खास ध्यान रखना हो, क्या सावधानी बरतनी होगी?
जो ये कोमॉर्बिडिटीज़ की आपने बात करी, तो ये हम कोमॉर्बिडिटीज़ कैसे डिसाइड करते हैं? जैसे ब्लड प्रेशर एक कोमॉर्बिडिटी है, डायबिटीज़ हो गई, स्मोकिंग करने वाले लोग वो भी एक कोमॉर्बिडिटी है, स्ट्रेस, टाइप ए पर्सनैलिटी या कोलेस्ट्रॉल लेवल जिनके हाई हैं, मोटापा, ओबेसिटी, ये सब कोमॉर्बिडिटीज़ हमारे को हार्ट अटैक की तरफ ले जाने का काम करती हैं। तो ये जो भी इस प्रकार के मरीज़ हैं तो सर्दियों में खास ध्यान इस बात का रखना है कि एक तो अपनी दवा समय समय पे लेते रहें, उनमें बिल्कुल भी गलती ना करी जाए। दूसरा, सर्दियों में अपना खाना पीना जैसे बताया वो अच्छा है, उसको आप लीजिए, अच्छे से लीजिए। लेकिन जो खास ध्यान रखना है, जो हम लोग सैर पे जाते हैं तो कोमॉर्बिडिटीज़ वाले मरीज़, खासतौर से जिनको पहले से ही हार्ट का प्रॉब्लम हुआ है, एंजाइना हुआ है या स्टेंट पड़े हैं या कुछ भी है, ये लोग खासतौर से बहुत ज़्यादा सर्दी के समय में बाहर ना निकलें, क्योंकि तेज़ हवा जब चलती है तो उसमें ठंड के कारण ये एंजाइना ये सब प्रेसिपिटेट होता है। दूसरा ध्यान ये रखना चाहिए कि अगर हम चल भी रहे हैं सुबह के समय तो चढ़ाई पे ना चलें, स्लोप नहीं होना चाहिए, प्लेन सड़क पे आप चलिए। क्योंकि स्लोप में जब चढ़ते हैं तो आपको वही सारी चीज़ें बढ़ जाती हैं, प्रॉब्लम्स बढ़ती हैं, एंजाइना प्रेसिपिटेट हो सकता है। और कोशिश करें कि बहुत ठंडे मौसम में बाहर निकलने से बचें, घर में ही एक्सरसाइज कर लें जो भी करना है। धूप जब आ जाए और ठंडा कम हो जाए तब बाहर निकल के ये लोगों में इसमें इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा।
यानी आप कहना चाहते हैं कि अपने कंफर्ट जोन में रहें।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, कंफर्ट जोन में करें जो भी एक्सरसाइज वगैरह जो भी चीज़ें करनी है, और जब मौसम थोड़ा सा ठीक हो उसमें उसी समय निकलें बाहर।
आपने धूप का भी जिक्र किया और हम यदि उत्तराखंड की बात करें तो सर्दियों में अच्छी खासी धूप होती है, कुछ मैदानी क्षेत्रों को यदि हम छोड़ दें तो इस समय धूप का सेवन कितना उचित रहेगा और किस समय सबसे उपयुक्त रहेगा?
जी, धूप का जो है हमेशा से इस बारे में कहा गया कि विटामिन डी का ये बहुत अच्छा सोर्स है, और दूसरा आपको गर्म भी देता है, गर्मी देता है शरीर को, और एक दूसरे तरह का कंफर्ट भी मिलता है अगर आप धूप में बैठते हैं। और सर्दी के मौसम में आप धूप में इसलिए अच्छा बैठ सकते हैं कि मौसम अच्छा होता है, ठंड होती है। गर्मियों में तो आप बैठ नहीं सकते, पसीना आएगा और अनकंफर्टेबल होता है। तो सर्दी का समय धूप का सेवन करने का सबसे अच्छा उपयुक्त समय। और इसके बारे में ये कहा गया है कि दिन में दो बजे के बाद, दो से चार बजे जब एंड हो रहा होता है ऑलमोस्ट या मिडल होता है धूप का, उस समय जो धूप की जो किरणें हैं, सन रेज जो होती हैं, बिल्कुल स्लांटिंग रेज होती हैं, उस वक्त सबसे ज़्यादा बॉडी पे एक्सपोजर ज़्यादा होता है उस वक्त। तो दिन का समय बारह बजे के बाद मान लीजिए, बारह से तीन का समय सबसे अच्छा सन रेज बॉडी एब्जॉर्ब करती है। बाकी तो आप जब मर्जी बैठ सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और विटामिन डी का दुनिया भर में जो रिसर्च हुई है उनमें बहुत क्लियर आ गया है कि सारी लगभग सारी बीमारियों से इसका जुड़ाव निकला है। जिन भी लोगों में विटामिन डी डेफिशिएंसी है उनमें diabetes, blood pressure, heart attacks और सब तरह की बीमारियां, इवन कैंसर्स, उन सबसे इसका लिंक हो गया है। तो हम लोग तो अब सभी लोगों को विटामिन डी सप्लीमेंटेशन दे देते हैं, बिना इवन हम टेस्ट भी नहीं करते। इतना आप समझ सकते हैं कि इसकी कितनी वैल्यू है इस विटामिन की। और धूप से मिल जाए तो ये तो नेचुरल सोर्स है, इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता।
हम सर्दियों में आमतौर पर खूब अच्छे कपड़े पहनते हैं और अपने को पूरा ढक के रखते हैं, लेकिन यदि हम घर के भीतर बात करें तो ये लगातार लोग हीटर का प्रयोग करते हैं, रूम हीटर्स का। ये कितना ठीक है, आप क्या कहेंगे, क्या ये स्वास्थ्य में कहीं विपरीत प्रभाव डाल सकता है?
हाँ, आप ठीक कह रहे हैं। देखिए, जो नेचुरल जो तरीका पुराने समय में आप देखिए, गाँव में जो लोग रहा करते थे वो अच्छे कपड़े पहना करते थे, गर्म कपड़े पहन के, और साथ में अलाव वगैरह लगाया करते थे थोड़ा, वो सब एक नेचुरल सिस्टम था। लेकिन अब क्योंकि कंफर्ट इतना हो गया है कि हम लोगों के घरों में एसीज़ हैं, ब्लोअर्स हैं या हीटर्स हैं, सब तरह की चीज़ें उपलब्ध हो गई, तो हम कपड़ों पे उतना ध्यान नहीं देते। लेकिन इसमें एक जहाँ तक कंफर्ट की बात है वो तो अच्छा हो गया चलिए, लेकिन इसमें नुकसान ये होता है कि आप एक गर्म एरिया में बैठे हुए हैं, आपको सडनली बाहर जाना पड़ा, दूसरे कमरे में जाना है, आपने कपड़े अच्छे से नहीं पहने तो ठंड गर्म होने का रिस्क होता है इसमें। एकदम से आपको बाहर जाना पड़ा, घंटी बज गई घर की, कोई आ गया, गेस्ट आ गया, उसमें आपको संद सर्द गर्म होगा, उससे बीमारी हो, गला खराब हो सकता है, चेस्ट इन्फेक्शन। एक तो ये। दूसरा, बहुत से जो इक्विपमेंट्स हैं जिनको हम अपनी गर्मी के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे ब्लोअर खासतौर से मैं कहूँगा, वो आपके कमरे की ऑक्सीजन को कम करता है। तो ऑक्सीजन रात में कम हो जाती है, और ख़ासतौर से जब रात में सो रहे हैं ब्लोअर चला के सोएंगे तो ऑक्सीजन लेवल कमरे का कम हो जाता है। और बुजुर्ग लोग हैं जिनको ऑक्सीजन की ऑलरेडी कमी है, सीओपीडी है, एस्थमेटिक्स हैं, उनमें ये चीज़ नुकसानदेह हो सकती है। तो इन सभी इक्विपमेंट्स का यूज़ बड़े ध्यान से और इसके हिसाब से करना चाहिए कि इसका नुकसान ना हो।
डॉक्टर गोपाल जी शर्मा, आपने आरंभ में चर्चा की थी कि ये रिस्क फैक्टर में गिना जाता है स्मोकिंग, लेकिन सर्दियों के मौसम में कहीं इसका उपयोग है वो ज़्यादा लोग करते हैं क्योंकि घर में रहते हैं, समय से घर के अंदर आ गए और ऐसा माना जाता है कि आराम से आप सो गए पी खाकर, तो ये कितना घातक हो सकता है हमारे स्वास्थ्य के लिए, ख़ास तौर से हृदय रोगियों के लिए?
हम्म, हम्म। आप धूम्रपान के बारे में जानना चाह रहे हैं?
धूम्रपान, शराब दोनों की बात करें।
अच्छा, ये जो जो भी हमारे एडिक्शंस हैं इस तरह के, देखिए धूम्रपान को तो बिल्कुल डायरेक्टली हमारे हार्ट डिजीजेस से जोड़ा गया है, बिल्कुल डायरेक्ट कोरिलेशन है।
जी।
जितनी स्मोकिंग कर रहे हैं, जितने सालों से कर रहे हैं, सीधा सीधा रिस्क बढ़ता है उसमें, क्योंकि वो हमारे जो हार्ट की जो आर्टरीज हैं उनको कंस्ट्रिक्ट कर देता है। उसमें ये निकोटीन जो है जा करके अपने आप से इसमें डिपोजिशन होता है और उससे ब्लड फ्लो कम हो जाता है, एंजाइना हार्ट अटैक की तरफ जाते हैं। तो खासतौर से सर्दियों में लोग स्मोकिंग ज़्यादा करने लगते हैं क्योंकि मौसम के हिसाब से होता है। तो इस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए। सर्दी क्या ये किसी भी मौसम में, बट सर्दियों में ज़्यादा ध्यान रखना है कि ऑलरेडी एंजाइना होने का डर है और आपने ऊपर से स्मोकिंग कर ली। जहाँ तक अल्कोहल की बात है, अल्कोहल का डायरेक्ट रिलेशन हार्ट डिजीज़ से नहीं है, बट इनडायरेक्ट है। अल्कोहल ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा, हार्ट डिजीजेस जैसे कि कार्डियोमायोपैथी, ये सब चीज़ें लॉन्ग टर्म में करता है। तो ओवरऑल इसको भी एक सेफ लेवल में लिया जाना चाहिए। अगर किसी को लेना भी है तो occasional and within safe level, जिसको हम थर्टी एम एल से कम बोलते हैं। और ये एडिक्शन का रूप तो कभी भी नहीं लेना चाहिए कि इस पर आप डिपेंड करने लगे। ओकेजनल है, किसी को ऐसा लेना है, वो सब चीज़ें ठीक हैं। और जहाँ तक आपने कहा हैवी फूड्स जैसे कि तेल वाले या ऑयली फूड्स होते हैं, वो अगर आप रात में स्पेशली लें और उसके बाद आप सो जाते हैं तो वो भी हमारे लिए घातक हो सकता है, क्योंकि ब्लड फ्लो जो है हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में डाइवर्ट हो जाता है जब आप हैवी फूड लेते हैं। हार्ट को खून कम मिलता है और वो भी एंजाइना प्रेसिपिटेट करता है। तो ये तीनों चीज़ें ही हमारे लिए घातक हैं।
तो डॉक्टर गोपाल जी शर्मा, अंत में हमारे श्रोताओं से क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, अंत में मैं यही कहूँगा कि ये मौसम जहाँ इतना अच्छा है, इसमें मज़ा आता है, घूमते फिरते हैं, सब कुछ है, तो इसका हम इसका फ़ायदेमंद इस्तेमाल करें। खाना पीना अच्छा मिल रहा है उसका यूज़ करें, लेकिन कुछ प्रिकॉशंस का जो मैंने आपको बताया, कोमॉर्बिडिटी वाले मरीज़ और हार्ट डिजीज़ वाले मरीज़, इन प्रिकॉशंस का ध्यान रखें जो मैंने आपको समझाए हैं। बस यही मेरा कहना है।
तो डॉक्टर गोपाल जी शर्मा, आज आप इस कार्यक्रम में आए और आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे श्रोताओं को दी। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
नमस्कार, धन्यवाद।